नमस्कर दोस्तों आज में आपको बड़ा ही लजीज एक पकोड़ा बना के दिखाऊंगी मूंग दाल से इसे मूंगोडी भी बोला जाता है और बेहाद टेस्टी खटा मिठा इमली के चटनी के साथ लगता है और यह जो सनेक्स है आप बारिश की मोसमें इसका लूप उठा स लाइक करें और हमारे चैनल को सस्क्राइब करें देखिए हम मुंग दाल एक पप लेकी भी वो लिए हैं दो घंटा पहले अब इसे छान के हम थोड़ा सा एक चमच पानी डालके पीसेंगे ज्यादा पानी नहीं डालेंगे इस तरीके से एक चमच पानी डालेंगा पीस जा बहुत ही जट पट पांच मिनट में बनने वाला यह मुंगोडी की रेसिपी है यह जो बड़ी बनता है ना इसका जो स्वाध है पूरे आपके किचन में खुस्बू आने लाएगा तो एक बार आप जरूर बनाएगा सोंधी सोंधी खुस्बू आएगा यह देखिए अब बड़ी बनने के लिए तयार है तो तेल हम गरम कर लिए है जो भी आप खाते हो इसे गरम कर लीजिए उसके बाद हाई फ्लेम पे ही इसे डालिए थोड़ा से हम डाल के चिक करेंगे तो देखिए इसमें से बबल बहुत अच्छा आ रहा है तो तेल हमारा गरम हो गया है मैं अग्याल गई मीजा से फूल पूल के बड़ा जाता है क्यूंकि हम फेट लिए लिए यचि एक दो मिनट के लिए तो उसे फूल जाता है तो देखिए हम शारा कढ़ाई में डाल यह है और यह जो मौंग डाल का मौंगाली उसे हम चला देंगे और जैसे यह हम सारा पकोड़ियों कड़ाई में डाल लेंगे अब इसका फ्लेम हम लोग कर देंगे यानि का हमारा जो तेल का टमप्रेचर लोग करके उसके बाद इसे पांच मिनट तक तेल में ही रखेंगे जब तक यह करारा ना हो जाए यह देखिए लग रहा ना टेस्टी और लज चैनल से जुड़े रहने के लिए हावारा चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकन को जरू दबाएए फिर मिलेंगे हम नए वीडियो में जब तक के लिए बाइबाई